तो अब बत है आरपार के आज के अडिशन की शुरुबात करने का लेकिन मैं आपको बताना जाता हूँ आज लाल किरे की प्राचीर से जब प्रधान मंत्री बोले तो 140 करोड भारत वासियों का नाम उन्होंने बारा बार लिया लेकिन आज एक नई टाम उन्होंने यूज करी नया शब्द उन्होंने यूज करा उन्होंने देशवासी नहीं परिवार जन कहा कहा मैं प्रधान से वक हूँ और बेरे परिवार जन है ये देशवासी और इस शब्द का इस्तमाल 51 बार किया भारत का इस्तमाल 112 बार किया और साथ केंद्रिय मंत्री अनुराग ठाकुर इस समय लाइब जुड़ रहे हैं सीधा उनका रुख कर लेते हैं और आज बहुत बड़ा दिन है आज आज आजादी का जश्ट मना रहा है इंडिपेंटेंस डे हैं अनुराग ठाकुर प्रधान मंत्री ने लाल के प्राजीर से इल गठवार कर दिया है कि वह फैराएंगे तो जरूर लेकिन अपने घर पर जो उनको सरकारी आवास मिलेगा उसके बाद जो प्रधान मंत्री हट जाएंगे देश वासियों को आपके चैनल के माध्यम से 77 दिवस की बहुत-बहुत बधाई और शुबकामने देता हूं प्रध की चेतना जो भारत के प्रति विश्वास जो और जगा है और विश्वास बड़ा है वह अपने आप में दिखाता है कि दुनिया को एक नई उमीद नई होप भारत में भारतवासियों में भारत के नेता में नदर आती है अब इसलिए उन्हें कहा कि मेरे मेरे परिवार जन एक सो चालिस क्रोड भारतियों को परिवार जन कहकर संबोधित करना इसलिए कि इस परिवार से दुनिया की बहुत सारी उमीदें हैं और पेक्षा हैं हमें उन पे खरा उतरना है और अमरित काल की यात्रा जो अजादी के 75 में साल में हमने शुरू की 100 में साल तक हमें भारत को स्वरणिम काल की और लेकर जाना है विक्सित भारत बनाना है इसलिए फिर एक बार मोधी जी का देश का प्रधान मंतरी बनना जरूरी है और परिवार जन ही बनाएंगे क्योंकि कॉंग्रेस ने तो भारतवासियों को राक्षस कह दिया है कॉंग्रेस ने कल क्या कहा कि य गमंडिया गठबंदन ये इनको कहा गया है इनके आंकार और गमंड के कारण जी मेरा अगला सवाल आपसे ही है कि क्या आपको लगता है और ये बात मैंने प्यूज गोईल से भी पूछी और आप से भी पूछता हूँ क्या ये ओवर कॉंफिडेंस है भारती जंता पार्टी क का उनके नेताओं का उनके मंत्रीगड़ों का कि उनको लगता है कि उनके अलावा कोई जीते नहीं सकता लेकिन इस बार INDIA इंडिया साथ आएगा और इनको निपटना पड़ेगा देश हर हाल में आप लोगों से मुक्ती चाहता है ये लाइन लिए विपक्षने देखिए यूपिए अपना भ्रहष्टा चार का और अपने तुष्टी करण का चेहरा उतार कर जितना जो जोल जोला उठाकर जितना मर्जी पैंग दे उसका कोई फरक नहीं पड़ता अमेशी यूपिए सब ने देखा भ्रहष्टा चार से भरा हुआ ये दल दल था जिसमें गुसे जानती है और ये घमंडिया घटबंदन जो है इनकी पास ना नेता है ना नीती है और इनकी नियत में भी खोट है आप मुझे बताइए इन घमंडिया घटबंदन के पास कौन नेता है कौन इनका प्रधानमंत्रिपत का उमीद्वार है जहां एक और पश्चिम इंगॉल आता तमिलाडू की बात आते डीम की उनको घुसने तो आएंगे कहां कमंडे या घटबंदन के लोग माराज की बात आती है तो शिव सेना और शर्द पुवार जी की पाटी वह वहाँ पे उनको बहुत कम सीटे देती है और एक और जो OBC का इतना अपमान किया रहुल गांदी जी ने तो OBC तो इनको वैसे ही नजदीक नहीं लगने देते तो इनका घमंड और अहंकार जहां इनको एक और राक्षस कहने जनता को राक्षस कहता है तो जनता भी उनको मूँ तोड़ जवाब देगी और उसी व्यक्ति को जो जनता को अपना परिवार मानता है उनका समर्थन करेगी और परिवार परिवार जन के रूप में मोदी जी जनता को मानते हैं आप भी युवा हैं मंत्री भी है केंदर के अंदर राहुल जी भी हम कह सकते हैं 20 साल के अब सांसत हैं वो कुछ समय के लिए डिस्कॉलिफाइड हो गए हैं उनकी वापसी हो गई है एक सवाल मेरे मन में आता है आपने सदन में उनका भाशन भी सुना क्या आपको लगता है कि एक बड़ा मौका था राहुल गांदी के पास और उस बड़े मौके को राहुल गांदी इस्तमाल कर सकते थे अच्छे तरीके से देखे पहली बात तो यह कि ऐसे मौके उनको कही बार मिले राहुल गांदी जी को एक परिवार एक माह एक पार्टी ठक ग पार आए तो लगता था तैयारी नहीं होके आए पहले दिन बोलनी पाए दूसरे दिन उठके लेट शायद आए और केवल वो भी ओची राजनिती का एक नया नमूना पेश करके चले गए जहां केवल जूटे मन घणत आरोप लगाए और वापिस भाशन सुनने के लिए र शरीमान राहूल गांदी जी ना पहले कभी बैठे ना आज बैठे लेकिन OBC का अपमान करना और फिर माफी ना मांगना एक तो वो घमंड दूसरा सदन ना चलने देना वो घमंड और अहंकार और तीसरा जूटे आरोप लगाना और दो ट्राइब्स के बीच में लड़ाई और फिर उनके पिता फिर उसके बाद आपके पिता ये सब लोग परधान मंतरी रहें ये दो मिन्टों में मनिपूर की हिंसा क्यों नी बंद करवा पाएं कई-कई महिने वहां पे हिंसा रहती थी पेट्रोल एक एक हजार पे लीटर बिखता था डीजल साथ सुर पे लीटर भिकता था छे-छे मिने मनिपूर बंद रहता था और ये कॉंग्रिस की सरकारों में रहता था मीजोराम में तो इंद्रा गांधी जी ने बॉम से हर्मले करवा दिये भारत इंडियन एर फोर्स के माद्यम से क्या राहूल गांधी जी उसका जवाब देंगे और इनका इतिह सब देश ने सुना है इन्होंने माफी नहीं मांगी दूसरा अकाल तक्त पर हरमंदर साब जिस तरह से फॉज भेज करने कारवाई करवाई उन्हें देश से क्या माफी मांगी देश ने देखा है यह तो देश को बांटो और राजकरों की राजनीती करते रहे इसलिए आज भ बात हो रही थी आप में बोला राहूल गांदी बीच पे उठके चले गए उन पे एक इलजाम लग गया कि उन्होंने एक फ्लाइंग किस दिया यानि हवा में एक चुम्बन ले रहा है जिसको लिकर बीजेपी की महिला सांसतों ने शिकायत तक दर्ज कराई अधीर बाबू